Hare Krishna, राधे राधे। आज इस video में मैं अहोई अष्टमी पूजा विधि आपको मैंने किस प्रकार मैं करती हूँ तो मैं वही दिखाऊंगी। तो ये जो video है ये मैंने पिछले साल बनाई थी बट अपलोड नहीं कर पाई थी, तो इस साल मैं अपलोड कर रही हूँ। और जो अहोई अष्टमी इस साल है वो 8 नवंबर की है। तो video मैं किस प्रकार पूजा करती हूँ तो पूरी पूजा विधि आपको इस video में दिखाऊंगी, क्योंकि पिछले साल काफ़ी लोगों ने पूछा था कि पूजा विधि कैसे करते हैं। मैंने video भी बना ली थी बट ये अपलोड नहीं हो पाई थी। हो सकता है इसे इस साल होना था, तो इस साल अब मैं पूजा विधि आपको किस तरह करती हूँ बता रही हूँ।
मैंने ये एक चौकी बिछा ली है और इसके ऊपर ये तस्वीर रख ली है अहोई अष्टमी की। और अब मैंने एक प्लेट में चावल लिए हैं, हल्दी ली है और रोली ली है। इससे मैं स्वास्तिक बनाऊंगी और तिलक भी करूंगी। तो सबसे पहले मैं चावलों को यहाँ पर एक छोटा सा ढेरी बनाऊंगी। आप ढेरी बना लीजिए या कुछ भी आप अगर स्वास्तिक बनाना चाहते हैं वो बना लीजिए। तो मैंने उसके ऊपर ये अपना एक कमोई रख दी है भरकर, इसे कमोई बोलते हैं। एक कमोई भरकर रखते हैं और एक करवा भरकर रखते हैं। तो ये देखिए ये करवा है और <clears throat> एक मैंने मिट्टी की कमोई भर के रखी है। आप अगर कमोई ना हो तो आप लोटा भी भरकर रख सकते हैं। तो मैंने ये कमोई ली है मिट्टी की और इसके ऊपर अब मैं स्वास्तिक बनाऊंगी हल्दी से। तो पहले मैं हल्दी से स्वास्तिक बना रही हूँ। एक स्वास्तिक मैं कमोई के ऊपर बनाऊंगी और एक स्वास्तिक जो मैं बनाऊंगी वो करवे के ऊपर बनाऊंगी। तो ये पहले मैं हल्दी से बना रही हूँ, उसके बाद फिर मैं रोली से स्वास्तिक बनाऊंगी। तो ये देखिए मैंने कमोई पे बना दिया और अब मैं करवे के ऊपर स्वास्तिक बना रही हूँ। ये देखिए मैंने इस तरह से दोनों के ऊपर स्वास्तिक बना दिए हैं और अब मैं रोली से बनाऊंगी स्वास्तिक। ये मैंने रोली से भी स्वास्तिक दोनों के ऊपर बना रही हूँ, कमोई के ऊपर बना दिया और अब मैं करवे के ऊपर बना रही हूँ। तो ये देखिए मैंने करवे के ऊपर भी दोनों स्वास्तिक बना दिए। और अब जो इसकी हमारी ये है, हम इसके ऊपर स्वास्तिक बनाएंगे। इसे मैं पहले थोड़ा सा इसे मैंने पानी से गीला किया है, मतलब साफ़ किया है। और अब मैं इसके ऊपर हल्दी से स्वास्तिक बनाऊंगी। टोटल मैंने ये 5 स्वास्तिक बनाए हैं, दोनों, एक करवे के ऊपर, कमोई के ऊपर और एक ये सराई के ऊपर। तो ये देखिए मैंने 5 स्वास्तिक बना दिए हैं। 3 मैंने हल्दी से बनाए हैं, 2 मैंने रोली से बनाए हैं। और अब मैं सराई के ऊपर भी चावल रखकर और अपने करवे के ऊपर रख दूंगी। तो ये देखिए मैंने कुछ इस तरह से तैयारी की है। और अब मैं अहोई माता को भी हल्दी से तिलक लगाऊंगी और बाकी जो सब भगवान हैं तस्वीर के अंदर उन्हें भी सबको हल्दी से तिलक लगाऊंगी। जो हमारी करवा चौथ की पूजा होती है उसमें हम, माफ़ कीजिएगा मेरा गला थोड़ा ख़राब है, <clears throat> उसमें हम रोली से तिलक करते हैं सबके, और जो हम अहोई की पूजा करते हैं उसमें हम हल्दी से तिलक करते हैं। तो ये देखिए मैंने कुछ इस तरह से ये पूजा अपनी तैयारी की है पूजा के लिए और मैंने फूल चढ़ाए हैं। और ये देखिए आज अहोई के दिन हमारे कान्हा, किशोरी और वासु तैयार हुए हैं नई नई ड्रेस पहनकर। और क्योंकि अहोई पे हरा और पीला रंग शुभ माना जाता है तो इसीलिए दोनों तीनों को मैंने हरे और पीले रंग की ड्रेस पहनाई है। और अब मैं अहोई माता को माला पहनाऊंगी, पुष्पमाला। और ये देखिए साइड में भी जो आप देख रहे हैं ये ये मेरे पिछले साल की अहोई माता का पोस्टर है। और अब मैं दोनों कलश के ऊपर मतलब करवे के और कमोई के ऊपर मोली बांधूंगी। ये देखिए मैंने दोनों के ऊपर मैं मोली बांध दूंगी। और उसके बाद फिर मैं हमारी जो अहोई माता हैं उन्हें भी वस्त्र रूपी मोली उन्हें अर्पण करूंगी। तो ये देखिए अब मैं अहोई माता को भी मोली अर्पण करूंगी। और अब मैं उन्हें ये शाऊ पहनाऊंगी। शाऊ आप जो मैंने बताया था चांदी की होती है ये शाऊ, कुछ ये देखिए इस तरह से। और इसके इसके अंदर चार मनके डले हुए हैं। और अब मैं अक्षत सॉरी यहाँ गेहूं डालूंगी, जो आखत बोलते हैं हमारे यहाँ पे आखत, जब शाम को हम पूजा करेंगे तो इसकी आखत डलती है, तो इसीलिए दिन में ही गेहूं को हम जो कमोई होती है उसके आसपास रख देते हैं। और ये अब हमने दोपहर में कहानी सुनी अहोई माता की, और अब मैं ये शाम की पूजा कर रही हूँ। तो ये मैं जोत प्रज्वलित करूँगी। तो उसके लिए मैंने जो हमारा दीपक है उसके नीचे मैंने थोड़े से गेहूं रखे हैं और उसमें तिल का तेल करके, और अब मैं दिया जला रही हूँ। तो ये देखिए मैंने माता रानी के लिए दिया जला दिया है। और <clears throat> अब मैं उन्हें तेल की धार लगाऊंगी। हमारे यहाँ पर तेल की धार लगती है, तो ये मैंने उन्हें तेल की धार लगाई है। और ये मैंने भोग बना के रखा है, पूरियाँ और पूड़े और कुछ पैसे दक्षिणा जो मैंने आपको बताया था। और ये मैंने सूट रखा है बनारसी, तो ये जो है ये मैं अपनी सासू माँ को दूंगी। और अब मैं अहोई माता से हाथ जोड़कर विनती करूंगी, निवेदन करूंगी कि माता रानी मेरे बच्चों का स्वास्थ्य अच्छा रखे और उन्हें हर कदम पर कामयाबी दे, मेरे परिवार में सुख शांति रहे और सभी पर कृपा करे माता रानी। और अब करवे के जल से मैं उनका वारफेर करूंगी खाने का, जो हमने माता रानी को अर्पण किया है। और जो अब इसके बाद मैं अपनी सासू माँ को दूंगी। और जो मैंने शाऊ माता रानी को पहनाई थी वो मैं अब खुद पहन लूँगी, क्योंकि पूजा के बाद हमारे यहाँ पर खुद पहन लेते हैं। देखिए मैंने पहन ली है। और उसके बाद जब गोवर्धन की पूजा होती है तो उस दिन हमारे यहाँ तब तक ये शाऊ पहने रखते हैं, गले में ये तब तक रहेगी जब तक गोवर्धन की पूजा होगी। और अब मेरे सभी बच्चे आखत डालेंगे, बेटा और बेटी, मैंने सबसे ये आखत डलवा दी है। और अब तारे निकल चुके हैं तो मैं तारों को जल दे रही हूँ। तो ये देखिए मैंने तारों को जल दिया और उसके बाद मैंने परिक्रमा करी तारों की। और अब मैं ये जो मैंने भोग लगाया था और जो मैंने वस्त्र गए थे, ये मैं, ये मेरी सासू माँ हैं, ये मैं उन्हें दूंगी और चरण छूकर उनसे आशीर्वाद लिया। I hope आपको मेरी ये video पसंद आई हो। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर कोई कमेंट या सजेशन हो तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। Hare Krishna, राधे राधे।